लुकायोकत के थीम ने रतलाम जिले के आलोड के महिला पटवारी को रश्वत लेते रंगे हाथों किरफ़तार किया है। पटवारी ने एक किसान से जमीन नामंतरण के लिए 8000 रुपए के रिश्वत ली थी। लुकायोकत जेन के नुर साल आलोड के अनंदिगर गाव के किस अन भारत सिंग चुहान ने अपने जमीन के नामंतरण के लिए तहसिल कारले में आविदन प्रस्तूत किया था। इसके लिए आलोड के पटवारी हलका कर्मा के 27 के पटवारे प्रयंका सोनी ने उससे 8000 रुपए के रिश्वत मांगी। उसमें रिश्वत के रुपए लेक अविदक को आलोट इस्तर तक कारगेल चुराहे पर बुलाया था। भारत सिंग ने इसकी शिकायत लुकायुक्त तुची नेस पी अनल विश्व करमा से की। लुकायुक्त ने शिकायत के सत्यापन के बाद भारत सिंग रिश्वत के नोट देने के लिए प्रयंका सोनी के अविदक भारत सिंग कामिकल लगे रुपए लेकर करगल चुराहे पहुंचा वहां पहले से ही लुकायुक्त के टीम निरक्षिक डॉक्टर बसंद श्रवास्व के नतरत वुमेत अनात थी। जैसे ही भारत सिंग ने पटवारी को रिश्वत की रकम सौंपी लुकायुक्त के टीम ने ब्रहष्ट पटवारी को पकड़ लिया। टीम ने पटवारी सोनी के रसायन में हाथ धुलवाये तो वे लाल हो गए। लोकायक तो टीम ने पटवारी को ब्रहष्ट चाड़ निवारण अधिनियम के तहत कि रफटार कर पंचना में बनाया। और उसके द्वार लिए गए रुपए भी जब्त कर लिए कारवाही में निरिक्षिक श्रिवास्तिफ के साथ विशाल रेश्मिया इस्रार महिंद्र जाट्वा संजय पचील एवं महिला आरक्षिक शामिल रहे अभी तक है 12 चौहान पिता प्राला सिंग चौहान आनंगर्ड आलोट के रहने व उन्हें 15,000 रुपए को नामुटक कराने के लिए मांग की थी जिस पर से उन्हें पुलिस दिख्षिक लोकाई तो जेहन को सिकायत की थी जिस पर सर्त्यापन मुझ निरिक्षक बस्वन स्वास्ता की द्वारा किया गया जिसमें यह पाया गया कि उनके द्वारा 15,000 ते कम क तो वहां पर इन्हें पकड़ा हैं वहां से लागे कारवाई आ रही कक्ष में कर रहा हैं उनके ब्रूद धारा साथ ब्रसकार निवान अद्रियों का पंजीवत कर लिया गया है और अभी आगे कारवाई जारी है प्रियंका सोनी यह हलका नंबर 27 है अटपा जो आलोट में नायप तहिलार में मुर्फ खान के अडर में है अबसान स्रिवास पाल निरिक्षक लोपाई दुख्या है सर्सी से पबंधाकर की रिपॉट